क्या आपने कभी सोचा है कि सोल्जर्स को कैसे पता चलता है कि उनका जो गोला है या फिर जो मिसाइल है वो कितना दूर जाएगा? सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अनिमेश और आप देख रहे हैं Students Learning Place. सो आज के इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि किसी भी parabolic motion में कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो कितना दूर जाएगा वो हम कैसे पता लगाएं। सो, बिना किसी देर के let's get started with the formula for calculating the maximum distance in a parabolic motion. So इस वीडियो को समझने के लिए सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि एक parabolic motion में टाइम टेकन कितना होता है। तो ये मैंने पिछले वीडियो में बताया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और आप आई बटन पे भी क्लिक करके देख सकते हैं। हमारा जो सेटअप है वो पिछली बार जैसा ही है। यहाँ पे हम हैं, हम एक ऑब्जेक्ट को u वेलोसिटी के साथ फेंक रहे हैं जो कि x एक्सिस के साथ थीटा डिग्री बना रहा है। ये two u sine theta upon में g टाइम में डिस्टेंस कवर कर रहा है। तो अब जो डिस्टेंस कवर्ड होगा वो हमें निकालना है। हम सभी को पता है कि डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो वेलोसिटी इनटू टाइम होता है। तो जब हमें टाइम पता है जो कि होता है two u sine theta upon में जी, सो हम v इंटू टी का x कंपोनेंट निकाल रहे हैं। क्योंकि हमें हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में डिस्टेंस निकालना है इसलिए हम इस बार x एक्सिस का कंपोनेंट निकालेंगे। सो ये हो जाएगा u cos theta, क्योंकि हम लोग पिछली बार y कंपोनेंट निकाल रहे थे इसलिए उस समय sin थीटा था। इस बार हम x कंपोनेंट निकाल रहे हैं इसलिए इस बार हमारा u cos थीटा है। अगर हम y कंपोनेंट भी लेंगे या फिर x कंपोनेंट भी लेंगे तो दोनों तरफ से टाइम सेम रहेगा, इसलिए हम अभी भी two u sin theta upon में g रखेंगे। तो ये इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा two u square sine theta cos theta upon में g। अब 11th क्लास में एक फॉर्मूला होता है जो कि होता है two sine theta cos theta is equals to sine two theta. ये एक फॉर्मूला है जिसे हम यहाँ पे लगाएंगे। सो हमारा जो अब फॉर्मूला बन जाता है डिस्टेंस कवर्ड का, वो हो जाता है u square sine two theta upon में जी। सो अगर किसी भी parabolic motion में हम किसी ऑब्जेक्ट को फेंक रहे हैं, थीटा डिग्री बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ, तब उसका जो डिस्टेंस कवर्ड होगा वो u square sine two theta upon में जी के बराबर होगा। सो अब हम एक Example लेते हैं। हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है जिसे हम 10 मीटर्स पर सेकेंड के वेलोसिटी के साथ फेंक रहे हैं, जो कि एक्स एक्सिस के साथ 30 डिग्री बना रहा है। तो अगर हम इसका डिस्प्लेसमेंट कवर निकालें तो ये हो जाएगा u square sine two theta upon में जी। यहाँ पे u रखेंगे हम 10, तो ये हो जाएगा 100 into sine two theta. Theta जो है हमारा 30 डिग्री है, इसीलिए हम इसे अब साइन 60 डिग्री रखेंगे। सो 100 into sine 60 degree upon में जी, जी का वैल्यू होता है 10, सो ये हो जाएगा 10 साइन 60 डिग्री। साइन 60 डिग्री होता है रूट थ्री बाई टू, सो ये हो जाएगा फाइव रूट थ्री। मतलब कि अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को 10 मीटर्स के वेलोसिटी के साथ 30 डिग्री के एंगल पे फेंकेंगे, फाइव रूट थ्री मीटर्स तक जाएगा, मतलब कि लगभग 86.6 metre. So now the topic is over. If like this video then like it and don't forget to subscribe my channel. If you have any doubts comment in comment box. Thanks for watching.